लोग थे या जो भी मुझे देखते हैं वो है शेफ़ हैं, कॉमी है, कुक है, होटल मैनेजमेंट का स्टूडेंट है, साथ साथ हमारे जो बिजनेस के एंटरप्रेन्योर। मैं इनको बोलना चाहूँगा कि आप भी स्टार्टअप्स में हिस्सा लीजिए, आप भी startup का पार्ट बनिए, ठीक है जी। खाना तो आप लोग बना ही रहे हैं, स्कूल में आप जा ही रहे हैं, होटल में आप लोग काम कर ही रहे हैं, पर थोड़ा सा अलग हट के स्टार्टअप्स करने की कोशिश कीजिएगा और अपने देश की सेवा करने की कोशिश कीजिएगा। मैं, मेरा भी जो startup है Digital Chef Hub, अगर आप देखेंगे ये, ये एक ट्रेडिशनल जो चीज़ें चल रही थी, ट्रेडिशनल जो स्कूल्स चल रहे थे, कॉलेज चल रहे थे, कंसल्टेंसी चल रही थी, उनसे बिल्कुल हटके है और यही एक मार्केट की मांग थी जिसको कि मैं समझ पाया। क्योंकि जब भी आप एक startup कर रहे होते हो, आप किसी ना किसी एक प्रॉब्लम का सोल्यूशन कर रहे होते हो। अब ट्रेडिशनल बिजनेस में क्या होता है, मान लीजिए आपको एक रेस्टोरेंट चालू करना होता है, आप एक रेस्टोरेंट एक जगह लेते हो और वहाँ पे अपना रेस्टोरेंट चालू कर देते हो, तो वो आपका बिजनेस हो जाता है। पर वहीं आप कुछ ऐसा नई क्रिएटिविटी लेके आ जाते हो कि जो, जो कि आज से पहले कभी नहीं हुआ। जैसे कि मैं एक सूपोज का उदाहरण दूंगा, जो कि मेरे, मेरे एक मेंटी थे, ठीक है जी, उन्होंने सूप से लेके इन्वेंट किया। सूप तो इन्वेंट्स पहले से ही थे, पर उन्होंने सूप का startup चालू किया क्योंकि इससे पहले सूप के कोई startup नहीं थे हमारे इंडिया में। तो ये आप एक startup कह सकते हैं। पर वहीं कोई एक ट्रेडिशनल रेस्टोरेंट खोल रहा है या ट्रेडिशनल cloud किचन ही खोल दे रहा है तो वो startup में नहीं आएगा। अगर कोई एक नॉर्मल cloud किचन, एक नॉर्मल रेस्टोरेंट फंडिंग के लिए जाएगा बाद में, तो उसको फंडिंग नहीं मिलेगी। पर वहीं एक ऐसा startup जो कि पहले नहीं हुआ है, जैसे सूप मैंने बोल दिया, मेरा Digital Chef Hub भी हो गया, बाद में कभी मैं फंडिंग के लिए जाता हूँ तो मुझे ईजिली ईजी हो जाता है फंडिंग के लिए भी।